पिछले लंबे समय से महाराष्ट्र में विवाद की स्थिति बनी हुई थी कि असली शिवसेना एकनाथ शिंदे गुट की है या फिर उद्धव ठाकरे गुट की। फिलहाल विवाद पूरी तरीके से तो नहीं थमा, लेकिन विधानसभा से जो आदेश जारी हुआ है उसने उद्धव ठाकरे और संजय राउत जैसे ठाकरे गुट के नेताओं की नींद उड़ा करके रख दी है। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के मुखिया Sharad Pawar भी परेशान दिखाई दिए, क्योंकि ऐसा ही हाल उनकी भी पॉलिटिकल पार्टी एनसीपी का हो रखा है, क्योंकि अजीत पवार की बगावत के बाद में लगातार उधर भी खलबली है और उधर कांग्रेस भी कंधे से कंधा मिलाकर के चलने का दमखम भर रही है। विधानसभा स्पीकर के फैसले के बाद विपक्षी खेमे में सुप्रीम कोर्ट का रुख करने की भी चर्चाएं तेज हो चुकी हैं। ठाकरे को कैसे 11,000 वोल्ट का झटका लगा है और सुप्रीम कोर्ट से न्याय की उम्मीद और आखिरी रास्ते का उद्धव खेमे पर क्या विकल्प है, इस रिपोर्ट में हम विस्तार से जानेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे विनम्र निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। देखते रहिए मुद्दा गरम है। महाराष्ट्र में सियासी उफान का मामला एक बार फिर से सुप्रीम कोर्ट पहुंचने वाला है। पूर्व सीएम उद्धव ठाकरे की शिवसेना ने विधायकों की अयोग्यता को लेकर के स्पीकर राहुल नार्वेकर के फैसले पर दरअसल कहा है कि वो सुप्रीम कोर्ट का रुख करेंगे उनके फैसले के खिलाफ में। राहुल नार्वेकर ने उद्धव ठाकरे और शिंदे गुट की तरफ से दायर याचिकाओं पर फैसला सुनाते हुए कहा कि एकनाथ शिंदे की ही असली शिवसेना है, जो कि उद्धव ठाकरे की शिवसेना है वो असली शिवसेना कतई नहीं है। उद्धव ठाकरे ने एकनाथ शिंदे समेत 16 विधायकों को अयोग्य करार देने के लिए याचिका दाखिल की थी। मामले में देरी को लेकर के उद्धव ठाकरे गुट ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने 10 जनवरी की तारीख को आखिरी तारीख बताया था और वहीं एकनाथ शिंदे गुट ने उद्धव ठाकरे गुट के 14 विधायकों को अयोग्य ठहराने के लिए याचिका दायर, दायर की थी। दोनों तरफ से दाखिल याचिकाओं को स्पीकर ने खारिज कर दिया है। यह फैसला उद्धव ठाकरे गुट के लिए खास तौर पर एक बहुत बड़े झटके के तौर पर माना जा रहा है, वो भी लोकसभा के चुनाव जब सर पर हैं तब। स्पीकर के फैसले के बाद में उद्धव ठाकरे ने कहा कि यह लोकतंत्र की हत्या है और सुप्रीम कोर्ट का अपमान। वहीं उद्धव ठाकरे के बेटे और विधायक आदित्य ठाकरे ने कहा कि हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। संजय राउत ने भी ये बात दोहराई कि अब हम सुप्रीम कोर्ट का रुख करेंगे राहुल नार्वेकर के फैसले के खिलाफ। उन्होंने कहा कि शिवसेना महाराष्ट्र के रग रग में बसी हुई है, हम सुप्रीम कोर्ट जरूर जाएंगे। आज का फैसला पूरी तरीके से साजिश है, भाजपा की साजिश है कि शिवसेना को खत्म कर दिया जाए, लेकिन कभी ऐसा नहीं होने वाला है। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने कहा कि लोकतंत्र में बहुमत महत्वपूर्ण है और ये हमारे पास में है। महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम devendrafadnavis ने कहा कि हमारी सरकार कार्यकाल पूरा करेगी। वहीं राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी कि एनसीपी के मुखिया Sharad Pawar ने कहा कि उम्मीद है कि हमें सुप्रीम कोर्ट से न्याय मिलेगा। कांग्रेस ने कहा कि राहुल नार्वेकर का फैसला संविधान के तहत बिल्कुल भी नहीं है।
महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम और bjp के वरिष्ठ नेता देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि हमें शुरू से ही दरअसल ये कहते रहे हैं कि मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में राज्य में सरकार बनाते समय संवैधानिक और कानूनी प्रक्रियाओं का पूरी तरह से पालन किया गया है। विपक्ष कितना भी सर पटक ले, लेकिन ये सरकार अपना कार्यकाल पूरा करेगी। उन्होंने कहा कि यही कारण है कि ये सरकार मजबूत और अडिग है। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश में भी ये साफ किया है कि सरकार को बर्खास्त करने के लिए कोई भी आदेश जारी करने की जरूरत नहीं है। फिर भी कुछ लोग जानबूझकर और बार-बार सरकार के बारे में गलत बातें फैला करके राज्य में माहौल को अस्थिर करने की कोशिश कर रहे थे। देवेंद्र फडणवीस ने आगे कहा कि स्पीकर ने आज विभिन्न नियमों का हवाला देते हुए जो आदेश दिया है, उसके बाद अब भी सरकार की स्थिति पर दरअसल और उसकी स्थिरता पर संदेह करने का कोई भी कारण नहीं है। उन्होंने कहा कि मैं दोहराता हूं कि यह सरकार अपना कार्यकाल पूरा करेगी हर कीमत पर। मैं मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और उनके सहयोगियों को हृदय से बधाई देता हूं। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के मुखिया Sharad Pawar ने कहा कि उद्धव ठाकरे सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाएंगे। उन्होंने कहा कि राहुल नार्वेकर के फैसले के बाद में उद्धव ठाकरे के पास में अभी सुप्रीम कोर्ट का ही एक रास्ता है और उन्हें सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाने की बात उनकी तरफ से कही गई है और उम्मीद है कि कोर्ट से उन्हें न्याय मिलेगा। महाराष्ट्र कांग्रेस के अध्यक्ष नाना पटोले ने कहा कि राहुल नार्वेकर का फैसला संविधान के तहत नहीं है। पटोले ने कहा कि विधानसभा स्पीकर राहुल नार्वेकर का फैसला पूरी तरीके से असंवैधानिक और अलोकतांत्रिक है। उन्होंने यानी कि राहुल नार्वेकर ने माना है कि असली शिवसेना 1999 वाली है। हमारा सुप्रीम कोर्ट पर पूरी तरीके से भरोसा है। महाराष्ट्र विधानसभा अध्यक्ष राहुल नार्वेकर ने विधायकों की अयोग्यता को लेकर के कहा है कि एकनाथ शिंदे की शिवसेना ही असली शिवसेना है। ऐसे में विधायकों की सदस्यता बरकरार रहेगी, उनकी जो सदस्यता है उसे नहीं छीना जाएगा। उद्धव ठाकरे के पास में एकनाथ शिंदे को पार्टी से निकालने की शक्ति तो बिल्कुल भी नहीं है। तो विधानसभा स्पीकर राहुल नार्वेकर के इस फैसले से उद्धव ठाकरे गुट से लेकर के Sharad Pawar के खेमे तक हर जगह खलबली मची हुई है, भगदड़ का माहौल है। सुप्रीम कोर्ट का रुख करे उद्धव ठाकरे, उससे पहले महाराष्ट्र में लगातार राजनीति गर्माती चली जा रही है और आलम यह है कि उद्धव ठाकरे के खिलाफ में विधानसभा स्पीकर राहुल नार्वेकर का फैसला आने के बाद में Sharad Pawar भी थर-थर कांप रहे हैं, क्योंकि जो स्थिति उद्धव ठाकरे और एकनाथ शिंदे के बीच में बनी हुई है वही परिस्थितियां कहीं ना कहीं, और मैं तो कहूंगा कि विकट परिस्थितियां Sharad Pawar और अजीत पवार के बीच में है। Sharad Pawar बनाम अजीत पवार की जो राजनीतिक लड़ाई है वो भी कहीं ना कहीं इसी मुहाने पर खड़ी है। लेकिन Sharad Pawar ये अच्छी तरीके से जानते हैं कि अगर उन्होंने ज्यादा छटपटाने की कोशिश की तो जो हाल आज उद्धव ठाकरे का हो रखा है, उनसे उन्हीं की पॉलिटिकल पार्टी छीन ली गई है, एकनाथ शिंदे ने उस पर कब्जा कर लिया है बहुमत के बल पर, वही अजीत पवार भी कर सकते हैं। क्योंकि अजीत पवार ये अच्छी तरीके से जानते हैं कि उनके पास में पूर्ण बहुमत है। ज्यादातर जो नेता हैं Sharad Pawar के खेमे के, वो अजीत पवार के खेमे में जा चुके हैं और जो अभी नहीं गए हैं वो भी अंदर खाने कहीं ना कहीं अजीत पवार को सपोर्ट कर रहे हैं और वो भी किसी भी पल अजीत पवार का दरअसल दामन थाम सकते हैं। तो ऐसे में Sharad Pawar के लिए भी यह विकट परिस्थिति है। उधर जो कांग्रेस पार्टी है वो ये बता रही है कि जो राहुल नार्वेकर जो कि विधानसभा के स्पीकर हैं, उनका जो फैसला आया है वो पूरी तरीके से असंवैधानिक और अलोकतांत्रिक है। यानी कि वो उद्धव ठाकरे की इस लड़ाई में उद्धव ठाकरे के साथ में कंधे से कंधा मिलाकर के चलने की बात कर रहे हैं। लेकिन उद्धव ठाकरे खेमा अब सुप्रीम कोर्ट में किन विकल्पों के साथ में जाएगा यह भी देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि जिस तरीके से जो फैक्ट निकल करके सामने आए हैं, जो बहुमत का आंकड़ा एकनाथ शिंदे का पलड़ा भारी कर रहा है, उससे उद्धव ठाकरे किस विकल्प के तहत, किन दलीलों के तहत सुप्रीम कोर्ट का रुख करेंगे, यह भी देखना दिलचस्प होगा। जैसे ही सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबर आएगी इस मामले को लेकर के, जैसे ही उनकी तरफ से किसी याचिका को दाखिल किया जाएगा, मैं तुरंत आपके बीच में लेकर के हाजिर हो जाऊंगा। लेकिन उसके लिए आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि जैसे ही मैं कोई नई रिपोर्ट लेकर के आऊं, कोई बड़ी खबर लेकर के आऊं, तो इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।